एलो फ्रेंट्स नमस्कार आप सभी का स्वागत है और एक नए वीडियो के साथ आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं महिंद्रा थार को लेकर फ्रेंट्स आप सभी को पताई होगा कि महिंद्रा है वो 15 अगस को अपनी नई थार को अन्विल करने वाला है उससे पहले ही अभी हाली में इस Car की कुछ Speedizbs सामने आई है पहले तो आप सभी ने काफी सारी इमBaby देखी ओगी पर इस Car की काफी Clear Bird इमज अभी सामने आई है जिसमें इस Car का Interior काफी clean देखने को मिल जाता है इसके लावा इस car के exterior में कुछ कुछ चीजे देखने को मिल जाती है तो इस वीडियो में हम आपको सारी जानकारी देने वाले हैं तो इस वीडियो को last तक जरू देखें तो चलिए front देखते हैं इस car की सबसे पहली image तो इस पहली image में आप देख पा रहे होंगे किसमें आपको round shape में headlands मिलने वाले हैं वहाँ नीचे आपको fog lamp भी अब देखने को मिलने वाले हैं तो इसके लावा जो yellow wheel है वो आपको glossy black color के मिलने वाले हैं तो इसके लावा जो side profile में आपको over viewm है उस पह आपको thार की batting देखने को मिलने वाली है स्कलाज जो wheel arch है वो आपको काफी बड़े मिलने वाले हैं side foot step वो भी आपको काफी बड़े देखने को मिलने वाले हैं वही अगर हम बात करते हैं इस car के दूसरी image की तो दूसरी image है इस car के rear profile की तो rear profile में आपको जो tail lamp है वो आपको LED में मिलने वाले है वही साथ में आपको थार की बैचिंग टेल लेंपे मिलने वाली है इसके लावा जो रिवर्स पार्किंग सेंसर है वो आपको दो मिलने वाले हैं वो भी नीचे आप इस इमेज में देख पा रहे होंगे इसके लावा ये कार है वो आपको 3 डोर के साथ मिलने वाली है जो इस image में आप देख पा रहे होंगे वह इसके लावा जो आपको spare wheel है वो आपको cover के साथ मिलने वाला है इसके लावा नीचे आपको reflector मिलने वाला है तो ये तो फ्रेंड इस कार के exterior की बात हो गई अब अगर हम अंदर चलते हैं और बात करते हैं इस कार के interior की तो नई महिंदरा थार में अब आपको infotainment system मिलने वाला है बड़ा सा जिसमें आपको android auto, apple car play जैसे काफी सारे सांदार features इस कार में देखने को मिलने वाला है इस कलावा नीचे आपको power window है वो आपको gear lever के site में दिये गए है इस कलावा ये नई महिंदरा थार है इसमें आपको auto climate AC का option भी मिलने वाला है इस कलावा जो seat से वो आपको leather की मिलने वाली है वह अगर हम बात करते हैं इस कार के next image की तो next image है इस कार के rear profile की sorry rear seat की इसमें हम देख पा रहे हैं कि इस कार में आपको rear में भी काफी अच्छा space मिलने वाल है इसमें आपको काफी अच्छा leg room वह near room मिलने वाल है rear seat में आप ती normal body वाले काफी comfortably बैट पाऊंगे इसका लवा इस image में हम देख पा रहे हैं कि इसमें आपको जो speaker है वो उपर की site दिया है गए है वही इस car में आपको जो headrest है वो rear में आपको adjustable देखने को मिल पा रहे होंगे तो यही कुछ information थी images थी जो हमने इस video में आपसे share की जो आपको ये video अच्छी लगी हो तो प्लिस वीडियो को like करिये share करिये और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलिए तो आज की वीडियो में इतना ही धनियवाद तो चलिए मिलते हैं next video में